नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर Sundeep Katarria और स्वागत है आप सभी का आप ही के चैनल पर। हम बात करने जा रहे हैं कि नक्षत्रों के नाम कैसे याद रखें, क्योंकि बाकी सब कुछ तो याद रखना आसान है, पर जो 27 नक्षत्र हैं उनका नाम याद रखना थोड़ा सा चैलेंजिंग हो सकता है। तो मैं आपके साथ एक टिप शेयर करूंगा और उसकी मदद से आप कभी भी भूलेंगे नहीं नक्षत्रों के नाम। आपको मैं बता दूं कि कैसे याद रखें सीरीज का ये चौथा वीडियो होने वाला है और इसमें पहले हमने ये तीन वीडियोस डाले हुए हैं। मुझे आशा है आपको पसंद आए होंगे और अगर आपने नहीं देखे तो इस वीडियो को देखने के बाद आप तुरंत जाके उन वीडियोस को देखें। इनके लिंक आपको ऊपर आई कार्ड में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अब मत कहिएगा कि इनके लिंक कहाँ हैं, क्योंकि बहुत सारे मैं कमेंट्स पढ़ता हूं जिसमें हमेशा वो लिखा होता है जो मैं वीडियो में बता चुका होता हूं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि नक्षत्र कौन से हैं और उनके नाम क्या हैं। तो लीजिए, पहला है अश्विनी, भरणी, कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, आर्द्रा, पुनर्वसु, पुष्या, अश्लेषा, मघा, पूर्व फाल्गुनी, उत्तर फाल्गुनी, हस्ता, चित्रा, स्वाति, विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा, मूला, पूर्व आषाढ़, उत्तर आषाढ़, श्रावण, धनिष्ठा, शतभिषाक, पूर्व भाद्र और उत्तर भाद्र और एंड में रेवती। एक अभिजीत नक्षत्र भी होता है जो 28वां होता है, पर Astrology में कैलकुलेशन पर्पसेस के लिए उसका इतना इस्तेमाल शायद हम डे टू डे Astrology में नहीं करते हैं। अब ये रहे 27 नक्षत्र। अब मैं बोलूं कि जी इनको आप किसी तरह से याद करके मुझे बताइए तो शायद आप में से कुछ लोगों के लिए चैलेंजिंग हो सकता है। नहीं, मैं सबके लिए नहीं कह रहा हूं, आप में से बहुत सारे लोग प्रतिभाशाली हैं। फिर भी मैं एक टिप देना चाहूँगा जिसका मैं स्वयं इस्तेमाल कर चुका हूँ। तो सबसे पहले नक्षत्रों को दोबारा से देखते हैं और हम ये देखते हैं कि इनका स्वामी कौन है। तो मैंने नक्षत्र वैसे लिख दिए हैं जैसे कि वो अपने स्वामी के अंडर आ जाएंगे। जैसे केतु गवर्न करते हैं अश्विनी, मघा, मूला। वीनस गवर्न करते हैं भरणी, पूर्व फाल्गुनी, पूर्व आषाढ़ा। उसी तरह से मैं ऐसे ये लिखता जा रहा हूँ। समय बचाने के लिए मैंने थोड़ा सा फास्ट काम किया है। तो इसको आप ऐसे देखें, 1 2 3 करके ना याद करते हुए आप 1 10 19 करके याद करें। उसका फायदा है क्योंकि हमें नक्षत्र लॉर्ड के बारे में पता लग जाएगा। तो आप इसको ऐसे याद करेंगे। सबसे पहला हिंट तो मैंने आपको दे दिया, आ, समझ गए ना आप? चलिए मैं इसको दोबारा ड्रॉ कर देता हूं कि आप ऐसे याद करेंगे, आप ऐसे याद करेंगे।
तो एग्जाम्पल के तौर पर कोई आपसे पूछे या आपको स्वयं की ज़रूरत पड़े कि केतु के नक्षत्र कौन कौन से हैं, तो आप कहेंगे अश्विनी, मघा, मूला। आ, कोई पूछे कि सूर्य के नक्षत्र कौन कौन से हैं, तो आप कहेंगे कृतिका, उत्तर फाल्गुनी, उत्तर आषाढ़। अब ये याद करने में बड़े काम आएंगे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो ऐसा करते हैं, एक कहानी बनाते हैं। तो मान लेते हैं कि हम केतु के नक्षत्र याद करने जा रहे हैं और एक छोटा सा बच्चा है, उसे आम बहुत पसंद है, पर आम की स्पेलिंग बच्चे ने ठीक से नहीं लिखी, ए एम एम लिख दिया। तो क्या हो जाएगा? अश्विनी, मघा, मूला। मैं फिर से बोलता हूं कि एक बच्चा है, उसे आम पसंद है और आम की स्पेलिंग उसको ठीक से नहीं करनी आती है, तो आम को वो ए एम एम लिखता है, पर बोलने में आम ही होता है। तो इसलिए अश्विनी, मघा, मूला नक्षत्र होंगे किसके? केतु के। जी हाँ, आगे चलते हैं। अब वो बच्चा बड़ा हो गया, बड़ा हो गया तो वीनस के अधीन हो गया, मतलब उसको अब सुंदर लड़के लड़कियां इन सब के साथ मिलना जुलना पसंद है, फैशन करना पसंद है, आप समझते ही हैं, है ना। तो अब जब आप यंग एज में आते हैं, हार्ट ब्रेक भी होते हैं क्योंकि ब्रेकअप होते हैं, तो टेंशन, स्ट्रेस, बीपी भी हो जाता है। तो इसलिए हम कहेंगे कि वीनस के जो नक्षत्र हैं वो बीपी वाले हैं। तो नहीं, गलत मत समझिएगा, बीपीपी, मैंने बीपी नहीं, ब्लड प्रेशर नहीं लिखा है, बीपीपी लिखा है। तो ये बीपीपी कौन से हैं? भरणी, पूर्व फाल्गुनी और पूर्व आषाढ़ा। मैं रिपीट करता हूं कि बच्चा बड़ा हो गया, अब एक स्टोरी बना रहे हैं ना, बच्चा बड़ा हो गया, एडल्ट हो गया, प्यार हो गया, और फिर ब्रेकअप हो गया, तो उनको टेंशन, स्ट्रेस, बीपी हो गया। तो उससे हमें याद आया, अच्छा वीनस बीपीपी, भरणी, पूर्व फाल्गुनी, पूर्व आषाढ़। अब मैं थोड़ा आगे थोड़ा तेज चलूंगा, ओके। अब आ, किसी भी व्यक्ति को सुबह उठना होता है, मुझे भी आपको भी, और सुबह क्या कैसे उठते हैं हम? कई बार कोयल की आवाज़ सुनते हैं तो नींद खुल जाती है। तो कोयल कैसे गाती है? कू कू करके। तो हमने कहा कू, बस कू पकड़ लिया, के यू यू, और उसमें से हमने क्या पकड़ा? कृतिका, उत्तर फाल्गुनी, उत्तर आषाढ़। है ना मजेदार बात। आगे चलूं, अगर आपने अभी नोट नहीं किया तो कोई बात नहीं, वीडियो पूरा देख लीजिए, फिर वापस आ जाइएगा, स्लो स्पीड पे चला लीजिएगा या अभी पॉज कर लीजिए, जैसे आपकी मर्जी। आगे चलते हैं। अब हम चलते हैं कि भाई सुबह तो उठ गए, अब कार से ऑफिस जाना है, तो हम क्या कर रहे हैं? हम राइट हैंड साइड में बैठ रहे हैं। अब हम मतलब एक ड्राइवर जो है वो राइट हैंड साइड को बैठता है। तो राइट हैंड साइड से कौन से नक्षत्र होंगे? रोहिणी, हस्ता, श्रावण। मैं रिपीट करता हूं, सुबह तो उठ गए, अब ऑफिस जा रहे हैं, कैसे? कार से। और गाड़ी कहाँ चलाते हैं? हमारा स्टीयरिंग व्हील कहाँ होता है? राइट हैंड साइड में होता है, भारतवर्ष में और कुछ और कंट्रीज में भी। तो Right hand side R H S, उससे नक्षत्र हुए रोहिणी, हस्ता, श्रावण। आगे बढ़ते हैं, अब मंगल की बारी है। तो ये साहब ऑफिस ना जाकर वाया मैकडोनल्ड गए, ठीक है, मैकडोनल्ड एम सी डी। तो ऑफिस शायद उन्होंने नाश्ता नहीं किया होगा, तो ये मैकडोनल्ड गए और उसका मैकडी जैसे बोलते हैं यंग जनरेशन, तो मैकडी रख लिया। तो मैकडी से क्या निकला? एम सी डी, और एम सी डी से क्या निकला? मृगशिरा, चित्रा, धनिष्ठा। ये किसके नक्षत्र हैं? ये मंगल के, यानी कि मार्स के नक्षत्र हैं। और आगे चलें, अब इनकी पेट पूजा तो हो गई और थोड़ा सा जंक फूड खा के ये आगे और पीछे से थोड़े से वो भी हो गए, तो फिर उससे दिखने लगा एज, और इससे हमको जो मिलते हैं नक्षत्र वो हैं आर्द्रा, स्वाति और शतभिषाक। किसी बुरी सेंस में नहीं लीजिएगा, ये याद करने के लिए टेक्निक्स हैं ताकि आप अपने आप को जितना हंसा सकें, मजाक कर सकें, कुछ हट के बात कर सकें, तो उतना ज़्यादा जल्दी याद होता है। राहु के बाद अब हम चलते हैं बृहस्पति जी की तरफ। तो ये शाम को मंदिर जरूर जाते हैं। तो मंदिर जाते हैं तो वहाँ पर देखा कि जो पुजारी जी हैं वो लंबा सा कोई बिगुल या ऐसा कुछ बाजा बजा रहे थे, जैसे आपने देखा होगा बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्रीज में बजता है। तो वहाँ पर पी वी पी, वो ऐसा कुछ लंबी सी पंडित जी या पुजारी या जो भी उस जगह के होते हैं देखभाल करने वाले, वो लंबा सा पी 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 ऐसे P V P P V P ऐसे कुछ बजा रहे हैं। तो यहाँ से क्या निकला? पुनर्वसु, विशाखा और पूर्व भाद्रा। चलिए, ये अब इन्होंने मंदिर में भगवान के दर्शन भी कर लिए। अब क्या करते हैं कि अब इन्हें भूख लगी। सुबह गए थे मैकडी और शाम को भूख लगी, तो सामने ही वहां पर पाव भाजी भेजने वाला व्यक्ति बैठा हुआ था। पाव भाजी, तो पाव हम पहले ले लेंगे, पी ए यू पाव। तो पाव से क्या निकला? पुष्य, अनुराधा और उत्तर भाद्रा। पाव पी ए यू, पुष्य, अनुराधा, उत्तर भाद्रा। अब और आगे चलते हैं। जब ये घर गए, इनका बेटा इन्हें बहुत पसंद है, उसको ये राजकुमार मानते हैं, प्रिंस मानते हैं। तो है क्या ये? ये मरकरी है। तो वो खाना उसको दिया बहुत सारा, पर वो खाना नहीं खाना चाहता। क्यों नहीं खाना चाहता? जिद पकड़ ली। क्या जिद पकड़ी? कि मुझे अचार ला के दो तभी खाऊंगा। तो अचार की स्पेलिंग भी मान लीजिए कि हमें बहुत अच्छे से स्पेलिंग नहीं लिखनी आती है, तो अचार की स्पेलिंग हम लिख देते हैं ए जे आर, आजार।
होता तो आचार है, पर हमने लिख दिया आजार। अब आजार से क्या होगा? अश्लेषा, ज्येष्ठा और रेवती। तो बस ये थे नक्षत्र। और एक बार हम टेबल को दोबारा देख लेते हैं। तो देखा आपने, जैसे हमने लास्ट में देखा था आजार, तो ये लीजिए आजार, अश्विनी, ज्येष्ठा, रेवती, ये किसके नक्षत्र हैं? ये मरकरी के नक्षत्र हैं। मरकरी को प्रिंस भी बोलते हैं Numerology में। तो ये जब तक बच्चा अचार नहीं खाएगा, खाना नहीं खाएगा। उसी तरह से हमने देखा पाव भाजी का कमाल, तो पी ए यू पाव यानी कि पुष्य, अनुराधा, उत्तर भाद्रपद, ये किसके नक्षत्र हैं? शनि के नक्षत्र हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। और अगर आपने याद रखने की सीरीज़ के पहले तीन वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप उन्हें जाकर देख सकते हैं। और हाँ, Astrology में आप और क्या सीखना चाहते हैं, कहाँ मदद चाहते हैं, ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। हो सकेगा तो मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा।